रखो, ये जितना जो कुछ भी चल रहा है सब कुछ ना कुछ मोदी जी करेंगे, ठीक होगा सब है। बस एक बार ये चुनाव खत्म हो जाने दो। जैसे ही चुनाव खत्म होगा मोदी जी वापस आएंगे आप लोगों के बीच में, कुछ ना कुछ आकर के करेंगे उन लोगों के लिए जो बच गए होंगे। अब क्या मतलब चाहते हो कि मोदी जी अभी थाली वाली बजवा दें, घंटी और दिया मोमबत्ती सब करवा दें, फिर लोग हंसी मजाक उड़ाएंगे, कहेंगे वही सब पुराना। अभी कोई यूनिक आइडिया आ नहीं रहा उनके दिमाग में, इसलिए वो शांत बैठे हैं, कुछ नहीं बोल रहे हैं। आप देख रहे हैं कि देश में इतना हाहाकार मचा, वो कुछ बोल रहे हैं, कुछ कह रहे हैं किसी को? जो चल रहा है लखनऊ में, भोपाल में, यूपी में, गुजरात में, सब आप लोग देख रहे हैं, लेकिन वो इसीलिए शांत बैठे हुए हैं। जैसे ही कोई यूनिक आइडिया आएगा कुछ करने, सबसे करवाएंगे वो। भरोसा रखो मोदी जी पे। हुँ? अब सोचो मोदी जी जैसा महान इंसान जो एक साल के अंदर विश्व का इतना बड़ा स्टेडियम बनवा सकता है, नरेंद्र मोदी स्टेडियम, वो क्या हॉस्पिटल नहीं बनवा सकता है? लेकिन भरोसा रखना पड़ेगा उसके लिए। जो शख्स साढ़े आठ हजार करोड़ का खुद के लिए प्लेन बनवा सकता है, वो क्या हॉस्पिटल नहीं बनवा सकता है? बनवा सकता है, लेकिन भरोसा रखना पड़ेगा आप लोगों को। है? इतने महान नेता हमें मिले हैं, हमें प्लीज उनको संभाल के चलना है, उनके ऊपर भरोसा रखना है। जो शख्स अरबों रुपए के बीजेपी के कार्यालय बनवा सकता है, वो हॉस्पिटल नहीं बनवा सकता है? जो अरबों रुपए की इतनी बड़ी स्टेचू बनवा सकता है, मूर्ति बनवा सकता है, हॉस्पिटल नहीं बनवा सकता है? लेकिन भरोसा रखना पड़ेगा। जो अरबों रुपए की नई संसद बनवा सकता है, क्या वो हॉस्पिटल नहीं बनवा सकता है? लेकिन भरोसा रखना पड़ेगा। लेकिन तुम लोग वही कि मोदी जी रैली क्यों कर रहे हैं, बंगाल में क्यों जा रहे हैं, चुनाव प्रचार में क्यों घुसे हुए हैं, है? अरे वो वहां का विकास करना चाहते हैं, इसके लिए एक बार उनकी सरकार बन जाने दो, फिर देखना वहां पे वेंटिलेटर के फैक्ट्री डालेंगे वहां पर, है? ये ऑक्सीजन के प्लांट वहां पे लगेंगे, है? ये बेड्स की फैक्ट्री लगेंगी वहां पर, है? हॉस्पिटल सब वहां पे बनेगा, वहां पर विकास होगा और इतना सब कुछ बनेगा, कहाँ जाएगा?